Friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए फिर से एक नए तोरण का डिज़ाइन लाई हूँ। तो देखिए, उसे बनाने के लिए मैंने ये येलो और ये पिंक और ये ग्रीन कलर वूल ले लिया है। वूल मैंने फोर प्लाई का लिया है और ये दस नंबर की क्रुशिया। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं फ्रेंड तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मैं जो भी वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए अब हम तोरण बनाना शुरू करते हैं। हमें तोरण पट्टी बनाना है तो उसके लिए मैंने ये पिंक कलर का वूल ले लिया है। अब इस तरह से हमें एक नॉट लगा कर ले लेना है वूल को। अब देखिए इसमें हमें अठारह चैन बनाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह। ये देखिए हमने अठारह चैन बना लिया। अब ऊपर से हमें एक, दो, तीन तीन चैन को स्किप करके चौथे नंबर चैन में इस तरह से एक बार हमें डबल क्रोशिया करना है। फिर ऐसे नेक्स्ट चैन में फिर से ऐसे एक बार डबल क्रोशिया, फिर ऐसे नेक्स्ट में एक बार डबल क्रोशिया। इसी तरह से हमें ये जो पंद्रह चैन है, हर एक चैन में एक एक बार डबल क्रोशिया करते हुए ये लाइन कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से फ्रेंड सेम उसी तरह से हमने ये पंद्रह चैन के ऊपर पंद्रह बार डबल क्रोशिया बना लिया और एक जो यहाँ पे हमने ये थ्री चैन स्किप किया था, एक हम उसे काउंट करेंगे तो ये टोटल हमारा सोलह डबल क्रोशिया हो गया। अब यहाँ पे देखिए हमें एक, दो, तीन, चार चार चैन बनाकर ऐसे टर्न करना है। फिर यहाँ से एक डबल क्रोशिया को स्किप करके दूसरे डबल क्रोशिया के ऊपर इस तरह से हमें एक बार डबल क्रोशिया करना है। फिर एक चैन लेना है, फिर नीचे से एक डबल क्रोशिया को स्किप करना है और दूसरे डबल क्रोशिया के ऊपर इस तरह से एक बार डबल क्रोशिया, फिर एक चैन, फिर एक डबल क्रोशिया को स्किप करके दूसरे डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया, फिर एक चैन। इसी तरह से हमें एक एक चैन के साथ फिर एक एक डबल क्रोशिया को स्किप करते हुए ऐसे एक बार डबल क्रोशिया करते हुए ये लाइन बनाकर कंप्लीट कर लेना है। उसी तरह से हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ ऐसे आठ डबल क्रोशिया एक एक चैन के साथ बना लिया। अब यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन चैन बनाकर ऐसे टर्न कर लेना है। फिर हमने जो एक चैन बनाया है बीच में, इस चैन के ऊपर हमें एक बार डबल क्रोशिया करना है। फिर ये जो हमने एक डबल क्रोशिया बनाया है, फिर इसके ऊपर फिर से ऐसे एक बार डबल क्रोशिया, फिर चैन के ऊपर फिर एक बार डबल क्रोशिया, फिर ये डबल क्रोशिया के ऊपर एक बार डबल क्रोशिया। इसी तरह से हमें ये पूरा फिर से ऐसे डबल क्रोशिया का लाइन बना लेना है।
जो हमने एक चैन किया है उसके ऊपर एक बार डबल क्रोशिया, फिर जो हमने ये डबल क्रोशिया एक बनाया है उसके ऊपर फिर से ऐसे एक बार डबल क्रोशिया। इसी तरह से हमें ये पूरा डबल क्रोशिया जैसे हमने ये नीचे बनाया है सेम उसी तरह से हमें ये तीसरी लाइन में बना लेना है। इस तरह से हमने फिर से ये पंद्रह डबल क्रोशिया बना लिया। अब यहाँ पे देखिए हमें एक दो तीन चार, चार चैन बनाकर ऐसे टर्न करना है। फिर एक डबल क्रोशिया को स्किप करके फिर दूसरे डबल क्रोशिया के ऊपर एक बार डबल क्रोशिया, फिर एक चैन, फिर एक डबल क्रोशिया को स्किप करके फिर दूसरे डबल क्रोशिया के ऊपर एक बार डबल क्रोशिया, फिर एक चैन, फिर एक डबल क्रोशिया को स्किप करके फिर दूसरे डबल क्रोशिया के ऊपर एक बार डबल क्रोशिया। इसी तरह से हमें ये लाइन बनाकर कंप्लीट कर लेना है। सेम उसी तरह से हमने ये लाइन बनाकर कंप्लीट कर लिया। अब जैसे मैंने आपको ये दूसरी लाइन बना के दिखाया था ऐसे पंद्रह डबल क्रोशिया, सेम उसी तरह से हमें फिर ये यहाँ पे पंद्रह डबल क्रोशिया करना है। यही दो लाइन रिपीट करते हुए हमें ये पूरी तोरण पट्टी बना लेनी है। तो चलिए मैं आपको सेम इसी तरह से पूरी तोरण पट्टी बनाकर फिर दिखा उसी प्रोसेस से मैंने ये पूरी तोरण पट्टी बनाकर कंप्लीट कर लिया है। और यहाँ पे देखिए लास्ट में भी हमने ये पंद्रह डबल क्रोशिया के साथ बनाकर वूल को कट कर लिया है। और इसकी लंबाई मैंने थर्टी एट इंच बनाया है। आप अपने डोर के हिसाब से आपको जितना लंबा चाहिए आप उस हिसाब से बना लीजिएगा। तो चलिए अब हम तोरण बनाना स्टार्ट करते हैं। तोरण का एक पार्ट मैंने पहले से ही बना लिया है। तोरण को हमें टू पार्ट में बनाना है। तो देखिए इस तरह से तोरण पट्टी को रख लेना है और एक पार्ट में हमारा जितना पैटर्न बन के आता है उतना हमें बनाना है। तो देखिए मेरा एक तरफ ये एक दो तीन, तीन बन के आया है तो मैंने ये तीन बनाया है। यहाँ पे देखिए मैंने स्टार्टिंग में एक दो तीन चार पाँच छः, छः लाइन को स्किप किया था, सातवीं लाइन से हमने इसे बनाना स्टार्ट किया था। तो चलिए मैं आपको ये कैसे बनाना है मैं इस साइड बनाना बताती हूँ। इस तरह से हमें ग्रीन कलर का वूल लेकर नॉट लगा लेना है एक। यहाँ पे हमें एक दो तीन चार पाँच, चार लाइन को स्किप करना है। पांचवी लाइन में हमें इसे ज्वाइंट कर लेना है इस तरह से। और फिर देखिए ऐसे ही वूल को ज्वाइंट करके हमें चार चैन बनाना है। एक दो तीन चार, चार चैन हम बना लेंगे। उसके बाद देखिए इस तरह से हमें ट्रिपल क्रोशिया का धागा लेना है और इसे दो बार में हमें निकालना है, एक दो, इस तरह से। फिर देखिए फिर हमें इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया का धागा लेना है, फिर हमें एक दो, दो बार में निकालना है। तो ये तीन फंदा हो गया। फिर इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया का धागा लेना है, फिर एक दो, ऐसे दो बार में निकालना है। फिर ट्रिपल क्रोशिया का धागा लेना है, फिर इसे दो बार में निकालना है। तो देखिए यहाँ पे हमने ये पांच ट्रिपल क्रोशिया कर लिया और यहाँ पे ये पांच फंदा है। अब हमें सारे फंदे को इस तरह से एक करते हुए इसे बंद कर देना है। तो ये देखिए हमारी एक पत्ती बन गई। अब यहाँ पे हमें एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैन बनाना है, फिर ट्रिपल क्रोशिया का धागा लेना है, फिर इसी जगह फिर से ऐसे पांच बार ट्रिपल क्रोशिया करना है। ये देखिए एक दो, इस तरह से देखिए हमें फंदे लेते जाना है क्रोशिया के ऊपर। तीन, फिर इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया का धागा उसे हमें इस तरह से दो बार में निकालना है। फिर ट्रिपल क्रोशिया का धागा, फिर एक, दो, दो बार में निकालना है। तो देखिए फिर से हमें इन सारे फंदों को एक करके इस तरह से बंद कर देना है और एक चैन बनाकर ऊल को कट कर देना है। देखिए इस तरह से हमने ऊल को कट कर लिया। हमें ग्रीन कलर का ऊल फिर से नॉट लगा कर लेना है। फिर यहाँ पे देखिए तोरण पट्टी में हमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात लाइन को स्किप करके आठवें लाइन में हमें फिर से ऐसे वूल को ज्वाइन कर लेना है इस तरह से। इसके बाद हमें देखिए इसमें फिर चार चैन बनाना है, एक, दो, तीन, चार, इस तरह से। इसके बाद फिर हम इसमें पांच बार फिर से ऐसे ट्रिपल क्रोशिया करेंगे। ये देखिए हमें फंदे को क्रोशिया के ऊपर लेते जाना है। पांच फंदा जब हो जाएगा तब हमें पांचों फंदों को एक साथ बंद कर लेना है। देखिए एक, दो, इस तरह से चार फंदा हो गया। फिर ये पाँच, ये देखिए हमने नीचे पांच ट्रिपल क्रोशिया कर लिया और ये क्रोशिया के ऊपर हमने पांच फंदा लिया है। अब इन पांचों फंदों को हमें इस तरह से एक कर देना है। ये हमारी पत्ती बन गई। अब हमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चैन बनाना है और फिर इसी जगह पे फिर से सेम इसी तरह से हमें एक पत्ती और बना लेनी है पांच ट्रिपल क्रोशिया के साथ। धागा हमें ट्रिपल क्रोशिया का लेना है और उसे हमें निकालना दो बार है। ये देखिए इस तरह से ये चार हो गया और ये लास्ट में एक पाँच, इस तरह से हमने ये पांच ट्रिपल क्रोशिया कर लिया। अब सारे फंदे को एक साथ हमें बंद करते हुए एक चैन बनाकर वूल को कट कर देना है इस तरह से। ऐसे ही हमने देखिए दो बना लिया। फिर यहाँ पे सात लाइन को स्किप करना है, फिर यहाँ पे एक बनाना है, फिर इधर हम छः लाइन फिर से स्किप कर देंगे। इसी तरह से हम एक और बना लेंगे। तो चलिए मैं आपको इसी तरह से एक और बनाकर फिर दिखा। सेम उसी तरह से मैंने ये तीन इस साइड भी ऐसे फ्लावर बना लिया और जैसे मैंने स्टार्टिंग में छः लाइन स्किप किया था वैसे यहाँ पे देखिए लास्ट में भी छः लाइन हमने ये स्किप किया है। पे हमें पिंक कलर का वूल नॉट लगा कर ले लेना है। अब जहाँ पे पहले पैटर्न को हमने ये देखिए बनाया था उसी के जस्ट बगल से हमें ये देखिए यहाँ पे हमें इसे ऐसे ज्वाइंट कर लेना है वूल को। अब इसके बाद हमें एक, दो, तीन, तीन चैन बनाना है और फिर दूसरे लाइन में इसे हमें देखिए इस तरह से ज्वाइंट कर लेना है। अब यहाँ पे देखिए हमें आठ चैन बनाना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ चैन बनाकर ये जो हमने पांच चैन बीच में बनाया है यहाँ पे हमें पांच बार ट्रिपल क्रोशिया करना है। एक, देखिए इसे तीन बार में हमें इस बार निकालना है, फिर ऐसे ट्रिपल क्रोशिया का धागा, फिर एक, दो, तीन, इस तरह से पांच बार हमें ट्रिपल क्रोशिया करना है। ये देखिए तीन हो गया, फिर ऐसे एक, दो, तीन, फिर ऐसे ट्रिपल क्रोशिया का धागा, फिर इस तरह से एक, दो, तीन। ये देखिए पांच फंदा हमने ये ट्रिपल क्रोशिया का बना लिया। अब ऐसे क्रोशिया को बाहर करना है और यहाँ पे जहाँ पे हमने फर्स्ट ट्रिपल क्रोशिया किया है यहाँ पे देखिए क्रोशिया को डाल के इस तरह से हमें ऐसे धागे को ऐसे पीछे की तरफ से खींच देना है। अब इसके बाद देखिए हमें फिर से पांच चैन बनाना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर इसी जगह पे फिर से ऐसे पांच ट्रिपल क्रोशिया करना है। ये देखिए हमने ट्रिपल क्रोशिया का धागा ले लिया। अब एक, दो, इस तरह से ऐसे पांच बार में हमें ट्रिपल क्रोशिया को ऐसे बनाना है। ये देखिए इस तरह से हमें पांच ट्रिपल क्रोशिया करने हैं। ये देखिए हमने फिर से पांच ट्रिपल क्रोशिया कर लिया। अब फिर से ऐसे क्रोशिया को इस साइड से हमें ऐसे इस फंदे को ऐसे बाहर कर लेना है और फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चैन बनाना है। ऐसे ही जैसे मैंने आपको ये दो बना के दिखाया है, सेम इसी जगह पे हमें ये टोटल चार बना लेना है। तो चलिए मैं आपको दो और बनाकर फिर दिखा। सेम उसी तरह से हमने ये टोटल चार बना लिया, जैसे मैंने आपको ये दो बना के दिखाया था उसी तरह से दो और बना लिया, तो ये टोटल फोर हो गया। अब यहाँ पे देखिए फिर से हमें आठ चैन बनाना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ चैन बनाकर फिर यहाँ से हमें एक, दो, तीन, तीन लाइन को स्किप करना है। चौथी लाइन में इस तरह से देखिए हमें इसे ज्वाइंट कर लेना है। फिर एक, दो, तीन, तीन चैन बना के फिर एक लाइन के को स्किप करके दूसरी लाइन में फिर से ऐसे ज्वाइंट कर लेना है। इसके बाद देखिए फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ चैन बना के फिर यहाँ पे देखिए दूसरे फ्लावर में ये जो हमने पत्ती बनाया है इसमें हमें फिर से सेम वही यहाँ पे भी ऐसे रिपीट करना है। जो फ्लावर हमने इस वाले पत्ती के ऊपर बनाया है सेम यही फ्लावर हमें इस पत्ती के ऊपर भी ऐसे बनाना है। ये देखिए इस तरह से पांच बार ट्रिपल क्रोशिया करके ये देखिए तीन, चार और एक ये पाँच, इस तरह से देखिए हमने पांच बार ट्रिपल क्रोशिया कर लिया। अब यहाँ पे देखिए हमें ऐसे क्रोशिया को डाल के फर्स्ट वाले के ट्रिपल क्रोशिया के ऊपर इस तरह से इसे बंद कर देना है। फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चैन बनाना है। फिर ऐसे ट्रिपल क्रोशिया का धागा लेना है। फिर ऐसे ही हमें पांच ट्रिपल क्रोशिया करना है। इसी तरह से हमें इस पत्ती के बीच में भी, जैसे यहाँ पे हमने ये चार बनाए हैं, ऐसे यहाँ पे भी हमें चार बनाना है। फिर ऐसे ही हमें आठ चैन लेना है। फिर ऐसे यहाँ पे देखिए तीन लाइन को स्किप करके चौथी लाइन में ऐसे ज्वाइन करना है, फिर तीन चैन, फिर यहाँ पे ज्वाइंट, फिर ऐसे यहाँ पे इस पत्ती में भी बना लेना है। तो चलिए मैं आपको सेम इसी तरह से ये लाइन बनाकर फिर दिखाती हूँ। इसी तरह से मैंने ये तीनों पैटर्न में ऐसे ही बना लिया। यहाँ पे देखिए लास्ट में मैंने ये तीन लाइन छोड़ के चौथी लाइन के ऊपर मैंने इसे ज्वाइंट कर लिया। इस तरह से हमें येलो कलर का वूल ले लेना है और जहाँ पे हमने ये फर्स्ट पैटर्न बनाया है सेम उसी जगह पे इस तरह से हमें इसे ज्वाइंट कर लेना है। ये जो हमने आठ चैन बनाया है इसमें हमें इस तरह से एक दो ऐसे ही हमें इस आठ चैन में हमें दस डबल क्रोशिया बनाना है। तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और एक ये लास्ट में दस। इस तरह से देखिए हमने ये दस डबल क्रोशिया यहाँ आठ चैन के बीच में बना लिया। अब देखिए हमें फिर जो हमने ये बीच में पांच चैन बनाया है अब उसमें हमें पांच डबल क्रोशिया बनाना है। एक दो तीन चार और एक ये पाँच। ये देखिए हमने ये फ्लावर के बीच में जो पांच चैन बनाया था वहाँ पे हमने ये पांच डबल क्रोशिया बना लिया। अब फिर हमें यहाँ पे देखिए ये जो सेंटर में दो दो फ्लावर के बीच में जो चैन है यहाँ पे देखिए हमें पहले चार चैन डबल क्रोशिया बनाना है। एक दो तीन और एक ये चार। पहले देखिए हमने ये चार डबल क्रोशिया बना लिया। अब हमें एक दो दो चैन बनाकर फिर इसी जगह पे फिर से चार डबल क्रोशिया बनाना है। ये देखिए दो, एक ये तीन और एक ये फ्रेंड सेंटर में हमने ये चार डबल क्रोशिया, दो चैन, फिर चार डबल क्रोशिया बना लिया। अब यहाँ पे देखिए फिर से ऐसे पांच डबल क्रोशिया हमें बनाना है। एक दो तीन चार और एक ये पाँच। इस तरह से देखिए हमने यहाँ पे पांच डबल क्रोशिया बना लिया इस चैन में। अब यहाँ पे जो आठ डबल, ये आठ हमने चैन बनाया है, अब इसमें हमें दस डबल क्रोशिया फिर से बना लेनी है। ये देखिए इस तरह से हमें इसमें दस डबल क्रोशिया टोटल बना लेना है। उसी तरह से हमने दस डबल क्रोशिया बना लिया। अब फिर से हमें देखिए जो हमने इस वाले फ्लावर में ये आठ चैन बनाया है, अब डायरेक्ट हमें इसमें आ जाना है और फिर यहाँ पे हमें सेम यही चीज़ जैसे हमने यहाँ पे आपको बताया है सेम ऐसे ही हमें इन दोनों फ्लावर में भी बना लेनी है। तो चलिए मैं आपको बनाकर फिर दिखाती हूँ। सेम उसी प्रोसेस से मैंने ये लाइन बनाकर कंप्लीट कर लिया और यहाँ पे लास्ट में देखिए मैंने एक लाइन को स्किप करके दूसरे लाइन में इसे ज्वाइंट कर लिया है। ग्रीन कलर का वूल नॉट लगाकर ले लेना है। अब इस तरह से देखिए हमें उल्टा करके ये तोरण को ले लेना है। और ये जो हमने यहाँ पे देखिए सेंटर में ये जो दस डबल क्रोशिया हमने इस साइड के चैन में और दस डबल क्रोशिया हमने इस साइड के चैन में बनाया है, उसी के बीचों बीच हमें इस, इसे ज्वाइन कर लेना है। जैसे देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच डबल क्रोशिया के बीच में हमें इस तरह से वूल को ज्वाइंट करना है और फिर छः चैन बनाना है। ये देखिए इस तरह से एक दो तीन चार पाँच छः, छः चैन बना के फिर इस साइड के पांच डबल क्रोशिया के बीच में इसे ज्वाइंट कर देना है। इसके बाद देखिए हमें फिर से सीधे तरफ टर्न कर लेना है और फिर यहाँ पे हमें चैन के बीच में आ जाना है। फिर एक दो तीन चार, चार चैन बनाना है। फिर सेम ऐसे जैसे हमने आपको वो ये पत्ती बनाना बताया है, सेम उसी तरह से अब हमें पत्ती बना लेना है। तो देखिए ट्रिपल क्रोशिया का धागा लेना है, फिर इसे इस तरह से दो बार निकालना है, फिर ट्रिपल क्रोशिया का धागा लेना है, फिर दो बार निकालना है, फिर ट्रिपल क्रोशिया का धागा लेना है, फिर दो बार निकालना है, फिर ट्रिपल क्रोशिया का धागा लेना है, फिर दो बार निकालना है। इस तरह से देखिए ये हमारा पांच फंदा हो गया। अब हमें इस तरह से पांच फंदे को एक साथ बंद कर देना है, फिर पांच चैन बनाना है। ये देखिए पांच चैन हमने बना लिया। अब फिर ऐसे ट्रिपल क्रोशिया का धागा लेना है, फिर इसे हमें दो बार निकालना है। इस तरह से ट्रिपल क्रोशिया का धागा लेना है, फिर इसे हमें दो बार में निकालना है, फिर ट्रिपल क्रोशिया का धागा फिर दो बार में निकालना है, फिर ट्रिपल क्रोशिया का धागा, फिर ऐसे दो बार में। ये देखिए हमारा पांच ट्रिपल क्रोशिया फिर बन गया। अब हमें ऐसे ही पांचों को एक साथ एक करके फिर एक चैन बनाकर हमें वूल को कट कर देना है इस तरह से। ये देखिए हमने एक पत्ती बना लिया। अब ऐसे ही हमें एक पत्ती यहाँ पे भी ऐसे इस इन दोनों फ्लावर के सेंटर में बना लेना है। जैसे मैंने आपको ये एक बना के दिखाया है, सेम उसी तरह से यहाँ पे भी बना लेना है। सेम उसी तरह से मैंने ये दो पत्ती तीनों के बीच में बना लिया है। अब यहाँ पे देखिए ये जो हमने पांच डबल क्रोशिया फर्स्ट वाले बॉक्स में किया है, उसके बगल में जो देखिए स्पेस है वहाँ पे हमें पिंक कलर का वूल ज्वाइन कर लेना है। ये देखिए ये जो हमने आठ डबल क्रोशिया सेंटर वाले में बनाया है उसके जस्ट बगल में जो स्पेस है यहीं पे हमें इसे ज्वाइन करना है इस तरह से। इसमें हमें आठ चैन बनाना है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ चैन बना के ये जो हमने सेंटर में दो पत्ती के बीच में ये पांच हमने चैन बनाया है। अब इसी में सेम हमें जैसे हमने ये आपको फ्लावर चार बनाना बताया है, सेम उसी तरह से हमें ये चार फ्लावर बनाना है। इस तरह से देखिए हमें यहाँ पे पांच डबल क्रोशिया कर ले, ट्रिपल क्रोशिया कर लेना है। ये देखिए चार, फिर एक पाँच। ये देखिए हमने पाँच ट्रिपल क्रोशिया कर लिया। अब इस तरह से हमें ऐसे इस साइड हमें ऐसे फंदे को बाहर करके निकाल लेना है। फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच ऐसे चैन बना लेना है। फिर इसी जगह पे हमें फिर से ऐसे फ्लावर बनाने हैं। ये देखिए एक ट्रिपल क्रोशिया, दो, तीन, चार और एक ये पाँच, पाँच ट्रिपल क्रोशिया हमने कर लिया। अब यहाँ से देखिए इस साइड से हमें क्रोशिया को डालना है, ऐसे फंदे को लेना है, फिर इसे बंद करते हुए हमें ये फ्लावर बना लेना है। फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर पाँच चैन। इसी तरह से हमें ये दो फ्लावर और बना लेना है। उसी तरह से हमने ये चार ऐसे फ्लावर बना लिया। अब यहाँ पे देखिए फिर से हमें आठ चैन बनाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ चैन बना के अब यहाँ पे देखिए ये जो सेंटर में हमने आठ डबल क्रोशिया किया है, इसके जस्ट बगल में जो स्पेस है यहाँ पे हमें इसे ऐसे ज्वाइंट करके फिर एक चैन बनाकर वूल को कट कर देना है इस तरह से। अब जैसे देखिए मैंने यहाँ पे आपको बना के दिखाया है, सेम इसी तरह से यहाँ पे भी हमें यहाँ पे वूल को ज्वाइंट करना है, फिर ऐसे सेम फ्लावर बनाना है, फिर यहाँ पे ज्वाइंट करते हुए एक और हमें ऐसे ही बना ले फ्लावर यहाँ पे और बना लिया। अब यहाँ पे देखिए हमें येलो कलर का वूल लेकर ये जो सेंटर में हमने आठ डबल क्रोशिया दो चैन बनाया है, इसी के चैन में हमें इस तरह से वूल को ज्वाइंट कर लेना है इस तरह से। और इसके बाद देखिए हमें यहाँ पे जो हमने ये आठ चैन बनाए, ये देखिए ये आठ चैन जो हमने बनाया है, इसी में हमें दस डबल क्रोशिया कर लेना है इस तरह से। ये देखिए पाँच, छः, सात, आठ, नौ और एक ये दस। ये देखिए हमने आठ चैन में दस डबल क्रोशिया कर लिया। अब यहाँ पे देखिए हमें फिर इस चैन में आना है, ये जो हमने फ्लावर के बीच में पांच चैन बनाया है। अब यहाँ पे हमें ऐसे पांच डबल क्रोशिया करना है। ये देखिए तीन, चार, इस तरह से, और एक ये पाँच। यहाँ पे हमने पांच डबल क्रोशिया कर लिया। अब सेंटर वाले चैन में, ये जो फ्लावर के सेंटर में चैन है, इसमें हमें आठ डबल क्रोशिया करना है। ये देखिए पहले में चार डबल क्रोशिया करना है, फिर दो चैन बनाना है और फिर चार डबल क्रोशिया। ये देखिए हमने चार डबल क्रोशिया किया। अब एक, दो, दो चैन, अब फिर सेम इसी जगह पे फिर से ऐसे चार डबल क्रोशिया, ये देखिए इस तरह से हमने इसमें आठ डबल क्रोशिया कर लिया। इसी तरह से हमें ये लाइन बनाकर कंप्लीट कर लेना है। जैसे मैंने आपको फर्स्ट लाइन बना के दिखाया था, सेम इसी तरह से हमें सेकंड लाइन ये येलो कलर से बना लेना है। उसी तरह से हमने ये पूरी लाइन बनाकर कंप्लीट कर लिया। अब जैसे मैंने आपको ये फ्लावर बना के दिखाया है, सेम उसी तरह से हम एक फ्लावर और यहाँ पे पूरा ये पैटर्न बना लेना है। तो चलिए मैं आपको बनाकर फिर दिखाती हूँ। फ्रेंड, सेम उसी प्रोसेस से मेरा ये दोनों पैटर्न बनकर रेडी हो गया। अब इसमें हमें ऐसे एक एक झालर लगाना है। तो चलिए मैं आपको झालर लगाना बताती हूँ। झालर मैंने पहले से ही बना कर लिया है। इसे मैंने कैसे बनाया है ये आप मेरे किसी भी वीडियो में जाकर देखेंगे तो आप इसे आसानी से बना सकते हैं। ये देखिए मैंने ये टोटल तेरह झालर बनाया है। छः झालर मैंने ग्रीन कलर से और सात झालर मैंने ये पिंक कलर से। तो चलिए इसे हमें कैसे लगाना है वो मैं आपको लगाना बताती हूँ। हमें सुई धागा ले लेना है और इस तरह से देखिए हमें एक ऐसे पिंक कलर का ये हमने झालर लिया है। इस तरह से ये देखिए सुई को झालर के बीच से हमें बाहर कर लेना है। इसके बाद देखिए यहाँ पे हमें एक मोती इस तरह का मैंने ये मोती लिया है। ऐसे हमें एक या दो मोती आप जितना लगाना चाहें उस हिसाब से ले सकते हैं। इस तरह से देखिए हमने ये दो मोती ले लिया है। अब इस तरह से देखिए ये तोरण पट्टी के कॉर्नर पे ये जो हमने बनाया है, यहाँ पे देखिए इस तरह से हमें उल्टे तरफ से हमें झालर को लगाना है जिससे इसकी फिनिशिंग अच्छी आए। ये देखिए इस तरह से हमें दो तीन नॉट लगाते हुए ऐसे झालर को लगा लेना है। ये देखिए हमने एक झालर लगा लिया। अब यहाँ पे ऐसे ग्रीन, फिर पिंक, फिर ग्रीन, इसी तरह से हमें ये चारों तरफ ऐसे झालर लगा लेना है। तो चलिए मैं आपको सेम इसी तरह से दो दो मोती के साथ चारों तरफ झालर लगाकर फिर दिखाती हूँ। सेम उसी प्रोसेस से मेरा ये पूरा झालर लगकर कंप्लीट हो गया है और ये मेरा तोरण बनकर रेडी हो गया है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल PRIETY MISHRA CRAFTS को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मैं जो भी वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे। मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।